नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
Jharkhand में सरकार आपके द्वार कार्यक्रम का तीसरा चरण आज। Hemant सरकार का आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम के तहत शुक्रवार से राज्य भर में शिविर लगने शुरू होंगे। मुख्यमंत्री Hemant सोरेन खुद भी चरणबद्ध तरीके से हर जिले में जाएंगे। वह कार्यक्रम के दौरान महत्वाकांक्षी योजनाओं के लाभुकों को संबोधित करेंगे और उनके बीच परिसंपत्तियां बांटेंगे। इसके बाद झामुमो कार्यकर्ताओं से संवाद का भी कार्यक्रम है। पहले दिन शुक्रवार को सीएम साहेबगंज में इस कार्यक्रम में शामिल होंगे। इसी दिन शाम पाकुड़ जाएंगे और पार्टी कार्यकर्ताओं के साथ संवाद करेंगे। वहीं अगले दिन पाकुड़ में सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में शामिल होकर Ranchi लौटेंगे। बता दें, हर शिविर में कल्याण मंच बनेगा। इसके माध्यम से शिविर में ही लाभुकों के बीच योजनाओं का लाभ या परिसंपत्तियों का वितरण होगा। स्कूली बच्चों को जाति प्रमाण पत्र जारी करने के लिए चलाए गए अभियान के तहत निर्मित जाति प्रमाण पत्र शिविर में बांटे जाएंगे। वहीं छात्र छात्राओं के बीच साइकिल क्रय के लिए प्रतीकात्मक चेक बांटेगा। वहीं स्वयं सहायता समूह या क्लस्टर सदस्यों के बीच आई कार्ड और धोती, साड़ी, लुंगी और कंबल का वितरण होगा। जेएसएससी परीक्षा में कदाचार करने वाले दो अभ्यर्थियों पर केस दर्ज। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग की प्रभारी सचिव मधुमिता कुमारी ने परीक्षा में कदाचार करने वाले दो अभ्यर्थी अशोक कुमार रवि और राखी कुमारी के खिलाफ सदर थाने में प्राथमिकी दर्ज कराई है। आवेदन में कहा गया है कि Jharkhand डिप्लोमा स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 28 सितंबर को शिवा इंफोटेक सेंटर में आयोजित हुई थी। परीक्षा में प्रतिनियुक्ति दंडाधिकारी ने दो अभ्यर्थियों को कदाचार करते हुए पकड़ा था। आवेदन में कहा गया है कि सेंटर के लोगों को अभ्यर्थियों की जांच करने के बाद केंद्र में प्रवेश कर देने की जिम्मेदारी थी। इस मामले में सेंटर को भी शोकॉज किया गया। सेंटर ने कदाचार की बात स्वीकार की है। इसी आधार पर दोनों अभ्यर्थियों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया। पुलिस मामले की जांच कर रही है। Jharkhand में 15 दिसंबर से धान खरीदने की तैयारी। Jharkhand सरकार के द्वारा राज्य में इस साल खरीफ मौसम में उत्पादित धान की खरीद 15 दिसंबर से करने की तैयारी की जा रही है। खाद्य एवं आपूर्ति विभाग के द्वारा लैप्स और पैक्स के माध्यम से होने वाले धान खरीद के लिए तैयारियों को अंतिम रूप दिया जा रहा है। बता दें, किसानों से खरीदे जाने वाले धान को लैप्स में रखने और मिलर द्वारा ससमय उठाव को लेकर विभाग इस बार पहले से ही तैयारी कर रही है। मिलर का निबंधन के साथ साथ किसानों का निबंधन को अंतिम रूप दिया जा रहा है। सहकारिता पदाधिकारी के माध्यम से लैप्स की वर्तमान स्थिति से संबंधित रिपोर्ट जिला स्तर पर खाद्य एवं आपूर्ति विभाग ने मिलने के बाद सरकार द्वारा धान अधिप्राप्ति केंद्र की संख्या को अंतिम रूप दिया जाएगा।
वहीं हर साल किसानों को धान के सरकारी समर्थन मूल्य के आधार पर भुगतान किया जाता है। वर्तमान समय में सरकारी दर दो हज़ार पचास रुपये प्रति क्विंटल है। हर साल किसानों से शिकायतें आ रही है कि बाजार में सरकारी मूल्य की तरह खुले रूप से धान के दाम हैं, ऐसे में वो सरकारी सिस्टम के तहत क्यों बेचे। यह मामला विभागीय मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव तक पहुंचा है, जिसके बाद इस पर मंथन की जा रही है। उत्तरकाशी सुरंग में 10 मीटर और ड्रिलिंग बाकी, शुक्रवार दोपहर तक निकलने की उम्मीद। उत्तराखंड के उत्तरकाशी से जल्द ही खुशखबरी आ सकती है। सुरंग में फंसे मजदूरों को दोपहर तक निकाला जा सकता है। पिछले 12 दिनों से सुरंग में फंसे मजदूर निकलने का इंतजार कर रहे हैं। बता दें, इकतालीस मजदूरों को निकालने के लिए अब तक 48 मीटर पाइप ड्रिल किया जा चुका है। मलबे में 10 मीटर की ड्रिलिंग और बाकी है। सिलक्यारा सुरंग में फंसे मजदूरों को बाहर निकालने के लिए चलाया जा रहा बचाव अभियान लगातार जारी है। माना जा रहा है कि दोपहर तक मजदूर सुरंग से बाहर आ सकते हैं। मशीन में खराबी आने की वजह से ड्रिलिंग का काम रोकना पड़ा है। विशेषज्ञ मशीन की खराबी को दूर करने में लगे हुए हैं। वहीं मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी गुरुवार को सुरंग में फंसे मजदूरों का हालचाल जानने मौके पर पहुंचे। Jharkhand में नक्सलवाद खत्म करने के अंतिम चरण में सुरक्षा बल, Cm Hemant. Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने बृहस्पतिवार को घोषणा की है कि राज्य पुलिस और केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल राज्य में नक्सलवाद की समस्या को खत्म करने के अंतिम चरण में है। हेमंत सोरेन का यह बयान ऐसे समय में आया है जब कुछ घंटे पहले ही Jharkhand के पश्चिमी सिंहभूम जिले के वन क्षेत्र में माओवादी विरोधी अभियान के दौरान उन्नत विस्फोटक उपकरण फटने से सीआरपीएफ का एक सिपाही घायल हो गया। बता दें, आईडी विस्फोट के बारे में पूछे जाने पर नागपुर में सोरेन ने संवाददाताओं से कहा है कि सुरक्षा बलों ने नक्सलियों के गढ़ को ध्वस्त कर दिया है। वे नक्सलवाद का उन्मूलन करने के कार्य में अंतिम चरण में है। मुख्यमंत्री एक निजी कार्यक्रम में भाग लेने के लिए महाराष्ट्र के नागपुर शहर में थे। चाईबासा में आईडी ब्लास्ट, सीआरपीएफ जवान घायल। Jharkhand के चाईबासा जिले में नक्सलियों के खिलाफ पिछले एक साल से अभियान चलाया जा रहा है। पिछले वर्ष नवंबर महीने में ही कोल्हान के बिहड़ों की घेराबंदी कर भाकपा माओवादी के शीर्ष नेताओं के खिलाफ जंग का ऐलान हुआ था, लेकिन इस लड़ाई में सुरक्षा बलों के साथ साथ स्थानीय ग्रामीणों को भी काफी नुकसान उठाना पड़ा है। बता दें, Jharkhand के चाईबासा में गुरुवार को फिर भीषण ब्लास्ट हुआ है, जिसमें सीआरपीएफ एक सौ चौहत्तर बटालियन के कांस्टेबल हाफिजुल रहमान बुरी तरह से जख्मी हो गए। हाफिजुल रहमान को बेहतर इलाज के लिए एयरलिफ्ट कर Ranchi लाया गया। फिलहाल उनका Ranchi में इलाज चल रहा है। इसी सप्ताह 17 नवंबर को भी चाईबासा के ही गोइलकेरा थाना क्षेत्र में आईडी विस्फोट हुआ था, जिसमें एक जवान शहीद हुए थे जबकि दो घायल हुए थे।
Ranchi के मंदिरों में मूर्तियों को खंडित करने वाले की मिर्गी से मौत। राजधानी Ranchi के कई मंदिरों में मूर्तियों को खंडित करने के मामले में पुलिस ने बड़ा खुलासा किया है। 16 नवंबर की देर रात कोमांडर थाना क्षेत्र के मुंडमा गांव में चार मंदिरों की प्रतिमाओं को खंडित किया गया था। इस मामले में पुलिस ने दो आरोपियों को गिरफ्तार किया है। हालांकि इन पर प्रतिमा खंडित करने का नहीं बल्कि साक्ष्य छिपाने का आरोप है। बता दें, मंदिरों में प्रतिमाओं को खंडित करने के मामले में पुलिस का कहना है कि सुखदेव उरांव उर्फ जट्टू के द्वारा मुड़मा गांव में स्थित चार मंदिरों की प्रतिमाओं को खंडित किया गया था। प्रतिमा को खंडित करने के बाद सुखदेव अपने घर चला गया। वहीं परिजनों को उसने इस पूरे मामले की जानकारी दी। हालांकि इस घटना को लेकर परिजनों ने उसके साथ मारपीट की। इसी बीच उसे मिर्गी का दौरा पड़ा और फिर उसकी मौत हो गई। बीजेपी नेता Jharkhand के गांव-गांव घूमेंगे, विकसित भारत संकल्प यात्रा उद्देश्य। भाजपा प्रदेश महामंत्री एवं राज्यसभा सदस्य आदित्य साहू ने पार्टी द्वारा आयोजित विकसित भारत संकल्प यात्रा को मोदी सरकार की लोक कल्याणकारी योजनाओं से जन जन को जोड़ने का अभियान बताया है। Hemant सरकार पर हमला बोलते हुए साहू ने कहा है कि राज्य सरकार केंद्र की योजनाओं को लटकाने, भटकाने और अटकाने में लगी हुई है। उन्होंने कहा है कि प्रधानमंत्री आवास, नल जल योजना, अनाज वितरण योजना, प्रधानमंत्री सड़क योजना जैसी योजनाएं लूट, भ्रष्टाचार और लेट लतीफी का शिकार हो रही है। विकसित भारत संकल्प यात्रा के संबंध में बोलते हुए कहा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में भारत सरकार अंत्योदय एवं सबका साथ सबका विकास के लक्ष्य को लेकर चल रही है। जेपीएससी प्रथम व द्वितीय परीक्षा की जांच में क्यों हो रही देरी, सीबीआई को फटकार। Jharkhand हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस संजय कुमार मिश्र व जस्टिस आनंद सेन की खंडपीठ में जेपीएससी की प्रथम और द्वितीय परीक्षा में हुई गड़बड़ी की जांच की मांग वाली याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के दौरान अदालत ने अब तक जांच पूरी नहीं होने पर नाराजगी जताई है। अदालत ने सीबीआई के अनुसंधान पदाधिकारी को अदालत में हाजिर होने का निर्देश दिया है। अदालत ने कहा है कि कई सालों से इस मामलों की जांच की जा रही है, जांच अभी तक पूरी नहीं हो सकी। आखिर जांच कब तक पूरी होगी? सीबीआई की ओर से मामले की जांच पूरी करने की समय अवधि नहीं बताया गया। इस पर अदालत ने मामले के अनुसंधान पदाधिकारी को 15 दिसंबर को वर्चुअल हाजिर होने का निर्देश दिया है। पलामू में पहली बार आ रहे बागेश्वर धाम वाले धीरेन्द्र शास्त्री। पलामू में इन दिनों धार्मिक आस्था और भक्ति की बयार बह रही है। राष्ट्रीय परशुराम सेना द्वारा आयोजित श्रीमद् भागवत कथा सहयज्ञ को लेकर अंतर्राष्ट्रीय कथावाचक देवकीनंदन ठाकुर पलामू आए हुए हैं। इक्कीस नवंबर से यह कार्यक्रम मेदिनीनगर के हाउसिंग कॉलोनी में हो रहा है, जो 28 तक चलेगा। इसी बीच पलामू में बागेश्वर धाम वाले बाबा धीरेन्द्र शास्त्री के आगमन की तिथि की घोषणा भी आयोजकों द्वारा कर दी गई है। बता दें, आयोजन समिति की ओर से जानकारी दी गई है कि बागेश्वर धाम वाले बाबा धीरेन्द्र शास्त्री 10 से 13 दिसंबर तक पलामू में रहेंगे। प्रमंडलीय मुख्यालय मेदिनीनगर की जोड़ पंचायत के खानवा मैदान में यह कार्यक्रम किया जाएगा।
गुमला में सड़क हादसा, दो की मौत, चौदह घायल। गुमला जिले के चैनपुर प्रखंड के कुरुमगढ़ थाना क्षेत्र के कुरुमगढ़ पुल के समीप गुरुवार को बस व ऑटो में सीधी भिड़ंत हो गई। इससे ऑटो सवार एक युवक व एक महिला की घटनास्थल पर ही मौत हो गई। फिलहाल दोनों की पहचान नहीं हो सकी है। इस हादसे में चौदह लोग गंभीर रूप से घायल हो गए। हादसे के बाद सभी घायलों को चैनपुर सीएचसी लाया गया, जहां सभी का प्राथमिक उपचार के बाद गुमला रेफर कर दिया गया। जानकारी के अनुसार सभी लोग ऑटो में सवार होकर चैनपुर से अपने घर कुरुमगढ़ जा रहे थे। इसी दौरान पुल के समीप सड़क हादसे के शिकार हो गए। बिहार के बाद Jharkhand में भी आरक्षण बढ़ाने को लेकर दबाव। बिहार में आरक्षण प्रतिशत बढ़ने के बाद Jharkhand में भी इस मुद्दे पर सुगबुगाहट बढ़ी है। Jharkhand सरकार ने ओबीसी आरक्षण का दायरा चौदह प्रतिशत से बढ़ाकर सत्ताईस प्रतिशत करने के अलावा एससी एसटी आरक्षण का प्रतिशत बढ़ाने संबंधी विधेयक राजभवन को प्रेषित किया था। पिछले वर्ष ग्यारह नवंबर को राज्य सरकार ने विधानसभा का विशेष सत्र आहूत कर आरक्षण की सीमा साठ प्रतिशत से सतहत्तर प्रतिशत करने के लिए Jharkhand पदों एवं सेवाओं के रिक्तियों में आरक्षण अधिनियम दो हज़ार एक में संशोधन संबंधी प्रस्ताव सर्वसम्मति से पारित किया था। राजभवन ने इस पर अटार्नी जनरल से कानूनी सलाह का हवाला देते हुए विधेयक वापस कर दिया था। तर्क दिया गया था कि यह सुप्रीम कोर्ट के आदेश के अनुकूल नहीं है। बिहार में आरक्षण प्रतिशत बढ़ने के बाद अब Jharkhand में इस पर नए सिरे से राजनीतिक दबाव राजभवन पर बढ़ सकता है। जमशेदपुर में संतावन अवैध खनन में हुई छापेमारी। अवैध खनन को लेकर जिला प्रशासन की कार्रवाई में अब तक संतावन छापेमारी की गई है, जिसमें 28 प्राथमिकी कराई गई। इसमें अठहत्तर वाहनों को जब्त किया गया, जिससे 18 लाख रुपए जुर्माना वसूला गया है। यह जानकारी उपायुक्त मंजूनाथ भजंत्री की अध्यक्षता में गुरुवार को जिला स्तरीय खनन टास्क फोर्स की बैठक में दी गई। उपायुक्त ने इसे नाकाफी बताते हुए कार्रवाई तेज करने के निर्देश दिए हैं। उपायुक्त ने जिला अंतर्गत अवैध खनन, भंडारण व परिवहन के विरुद्ध हो रहे कार्यों की समीक्षा कर अंचल अधिकारी व थाना प्रभारियों को नियमित रूप से जांच अभियान चलाने व किसी भी तरह के अवैध खनन पर रोक लगाने के लिए आवश्यक कार्रवाई करने के निर्देश दिए हैं। बता दें, जिला अंतर्गत बालू के अवैध खनन, परिवहन और भंडारण, जांच, रॉयल्टी संग्रहण आदि की गहन समीक्षा कर राजस्व का किसी प्रकार से नुकसान नहीं हो, इसे सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है। गढ़वा निवासी आलोक चौधरी को राज्यपाल ने किया सम्मानित। Jharkhand विधानसभा स्थापना दिवस समारोह में राज्यपाल सीपी राधाकृष्णन और मुख्यमंत्री Hemant सोरेन ने आलोक कुमार चौधरी को सम्मानित किया है। राष्ट्रीय युवा पुरस्कार से सम्मानित होकर राज्य को गौरवान्वित करने वाले गढ़वा जिला निवासी आलोक कुमार चौधरी को सम्मानित किया गया। आलोक चौधरी राज्य स्थापना के तेईस वर्षों में राष्ट्रीय युवा पुरस्कार प्राप्त करने वाले Jharkhand राज्य के छठे, जबकि गढ़वा जिले के पहले पुरस्कार पाने वाले हैं। निचले तबके के प्रति उत्कृष्ट कार्य और विज्ञान के लोकप्रियकरण के क्षेत्र में योगदान के लिए भारत सरकार के युवा मामले एवं खेल मंत्रालय ने उन्हें पुरस्कार दिया था। आलोक कुमार चौधरी Jharkhand के सुदूरवर्ती और आकांक्षी जिला गढ़वा में पिछले कई वर्षों से बिना किसी आर्थिक सहायता के विज्ञान क्लब चला रहे हैं।
गढ़वा में अबुआ आवास योजना को लेकर कार्यशाला। अबुआ आवास योजना को लेकर समाहरणालय स्थित सभा कक्ष में कार्यशाला का आयोजन किया गया। मौके पर उप विकास आयुक्त राजेश कुमार राय ने राज्य सरकार की महत्वाकांक्षी योजना अबुआ आवास योजना के बारे में विस्तार से जानकारी दी है। उन्होंने बताया है कि आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम 24 नवंबर से 23 दिसंबर तक चलेगा। शिविर में योग्य परिवारों से अबुआ आवास योजना के लिए आवेदन प्राप्त किए जाएंगे। योजना का लाभ लेने के लिए योग्य लाभुक आवेदन पत्र पंचायत या प्रखंड कार्यालय से प्राप्त कर सकते हैं। योग्य परिवार निर्धारित प्रपत्र में आवेदन के साथ आधार कार्ड, बैंक खाता और जॉब कार्ड की छाया प्रति समर्पित करें। योजना के तहत योग्य लाभुक को तीन रूम का घर बनाने के लिए प्रति इकाई दो लाख रुपए दिए जाएंगे। गिरिडीह मंदिर में हो रही थी नाबालिग की शादी, सात गिरफ्तार। गिरिडीह पुलिस ने गुरुवार को झरिया गादी शिव मंदिर से नाबालिग लड़की का विवाह रचाने के आरोप में सात लोगों को गिरफ्तार किया है। इस बात की जानकारी सदर एसडीपीओ अनिल कुमार सिंह ने मुफस्सिल थाना में प्रेस वार्ता में दी है। गिरफ्तार आरोपियों में शादी के लिए उत्तर प्रदेश से पहुंचे युवक योगेश कुमार, उसके भाई मुकेश कुमार, सुरेश कुमार, नारायणपुर थाना क्षेत्र के दक्षिण बहाल निवासी दलाल गणेश राम, लड़की के पिता सुनील ठाकुर, मां मीना देवी व चाची किरण देवी शामिल हैं। एसडीपीओ ने बताया कि पुलिस अधीक्षक को गुप्त सूचना मिली थी कि झरिया गाड़ी शिव मंदिर में नाबालिग लड़की की शादी होने जा रही है। इसके बाद एक टीम गठित कर आरोपित को पकड़ लिया गया है। जेसीईआरटी ने आठवीं का जारी किया क्वेश्चन बैंक। Jharkhand शैक्षणिक अनुसंधान व प्रशिक्षण परिषद ने सरकारी स्कूलों के छात्र छात्राओं के लिए आठवीं का क्वेश्चन बैंक और आंसर की जारी कर दिया है। इसे ऑनलाइन जारी किया गया। आठवीं के सामाजिक विज्ञान, अंग्रेजी, हिंदी, गणित, संस्कृत, विज्ञान और उर्दू विषय का क्वेश्चन बैंक सह उत्तर पुस्तिका जारी किया गया। इससे छात्र छात्राओं को जैक की ओर से आयोजित की जाने वाली आठवीं की परीक्षा की तैयारी में सुविधा होगी। स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग के सचिव के रवि कुमार के बताया है कि इसमें वस्तुनिष्ठ प्रश्नों के साथ साथ विविध प्रकार के अन्य प्रश्नों को भी शामिल किया गया है। Jharkhand में 26 से छाएंगे बादल। आने वाले सप्ताह में Jharkhand का मौसम बदलने का अनुमान है। 26 नवंबर से आसमान में बादल छाएंगे और ठंड बढ़ेगी। यह मौसम बदलाव अंडमान सागर में बन रहे संभावित तूफान के कारण होगा। यह तूफान अभी प्रारंभिक अवस्था में है और निम्न दबाव क्षेत्र से यह अति दाब क्षेत्र में परिवर्तित हो रहा है। मौसम वैज्ञानिकों के अनुसार यह सिस्टम अति दाब बनने के बाद और व्यापक होकर तूफान का रूप भी ले सकता है। तूफान बनने के बाद यह आंध्र प्रदेश के समीप तट की ओर बढ़ेगा। इससे Jharkhand पर भी प्रभाव पड़ सकता है। राज्य के ऊपर हल्के से मध्य दर्जे के बादल छा सकते हैं। इससे मौसम में उतार चढ़ाव आने के साथ यहाँ ठंड बढ़ेगी। धन्यवाद।